अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to Yasmin Huma Khan kitchen. आज मैं अपनी किचन में बहुत ही डिलीशियस रेसिपी बनाने जा रही हूँ। आज मैं Mutton Handi बनाने जा रही हूँ। ये टेस्ट में बहुत ही यूनिक होती है, बहुत टेस्टी बनती है। तो आइए शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने 750 ग्राम mutton लिया है और अच्छे से वॉश करके रख दिया है। और दो बड़े साइज़ की अनियन, इसको मैंने स्लाइसेस में कट कर लिया है। 100 ग्राम हमने दही घी लिया है और ये देसी प्योर घी है। आप चाहें तो इसे वेजिटेबल ऑयल में भी पका सकते हैं, लेकिन इसका जो असली मज़ा है वो देसी घी में ही होता है। तो आप कोशिश करें कि इसे देसी घी में पकाएं। और 100 ग्राम ही हमने दूध की मलाई ली हुई है और 200 ग्राम हमने दही लिया है। ये थिक गाढ़ा दही है। और मसालों में लिया है मैंने 1 table spoon salt, half tea spoon garam masala powder, 1.5 table spoon coriander powder, 1 table spoon red chilli powder, 1 teaspoon haldi powder, 1 table spoon kasuri methi, 1 table spoon sabud dhaniya और 1 टीस्पून ज़ीरा। इन दोनों चीज़ों को मैंने हल्का सा भूनने के बाद में दरदरा कूट लिया है। 1 टीस्पून गरम मसाला, इसमें 10 से 12 लौंगे हैं, 10-12 काली मिर्चें और 2 छोटी इलायची और सिनेमन स्टिक्स के 2 पीस हैं। दो बड़े साइज़ के टमाटर, इनको हमने कट कर लिया है। और 5 से 6 हरी मिर्चें, 3 से 4 हमारे पास बेलीव है, 2.5 टेबल स्पून जिंजर और गार्लिक पेस्ट। तो सबसे पहले हम अपना mutton मैरिनेट करेंगे। तो ये सिर्फ दही के साथ में हम इसको मैरिनेट कर देंगे तकरीबन 45 मिनट के लिए। अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे फ्रिज में रख देंगे 45 मिनट के लिए। Mutton को मैरिनेट हुए हमारे 45 मिनट्स हो चुके हैं। तो आइए पकाना शुरू करते हैं। तो कुकर मैंने गरम कर लिया है और इसमें अब हम सबसे पहले घी ऐड करेंगे। ये देसी घी है और ये हमारा होममेड होता है। और सबसे पहले इसके अंदर डालेंगे अनियन और इसे लाइट गोल्डन होने तक फ्राई कर लेंगे। और इसी में हम डाल देंगे ये खड़ा गरम मसाला। आप इसे चाहे तो रोस्ट करने के बाद में दरदरा कूट कर भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं इसे इसी तरह से अनियन के साथ डाल दूंगी और इसे भी लाइट गोल्डन होने तक फ्राई कर लेंगे। अनियन हमारी लाइट गोल्डन हो गई है, यानी कि पिंकिश होना शुरू हो गई है इस तरह की। इससे ज़्यादा हमें पिंकिश नहीं करनी। तो इसमें सबसे पहले हम डाल देंगे अपना मैरिनेटेड mutton और इसको प्याज के साथ में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसमें एक एक करके सारे मसाले ऐड करते जाएंगे। सबसे पहले हम इसमें जिंजर और गार्लिक पेस्ट ऐड कर देंगे ताकि मसाले के साथ mutton के साथ हमारा अच्छे से भुन जाए।
2 मिनट हो चुके हैं हमारे mutton को जिंजर गार्लिक पेस्ट के साथ में भूनते हुए। तो अब इसमें हम डाल देंगे जो मसाले हमने लिए हुए हैं, सॉल्ट, गरम मसाला पाउडर और हल्दी वगैरह सब कुछ इसमें ऐड कर देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसे कम से कम 2 से 3 मिनट हम आराम से भून लेंगे ताकि मसाले की जो कच्चापन है वो ख़त्म हो जाए थोड़ा सा। फिर उसके बाद में और चीज़ें ऐड करेंगे। Mutton हमारा 2-3 मिनट से भून रहा है, तो अब इसमें हम ऐड कर देंगे टमाटर, बे लीफ डाल देंगे और टमाटर ऐड कर देंगे। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें हम तकरीबन 100 ml पानी डाल देंगे और इसको टेंडर होने के लिए छोड़ेंगे। तकरीबन 3 से 4 सीटियाँ लगा लेंगे। तो अब हमने मिक्स कर लिया है ये। इसमें अब हम 100 ml के करीब पानी ऐड करेंगे क्योंकि टमाटर के अंदर भी पानी होगा, ज़्यादा नहीं ऐड करेंगे वरना वो हमें फिर खुश्क ही करना पड़ेगा। और इसको कवर करने के बाद में हम इसमें 3 से 4 सीटियाँ लगा लेंगे ताकि mutton हमारा टेंडर हो जाए। तो मीडियम टू स्लो फ्लेम पर लगाएंगे 4 सीटियाँ। हमारे Mutton Handi में 4 सीटियाँ आ चुकी हैं। अब इसका प्रेशर ख़त्म हो चुका है, तो अब हम चेक कर लेंगे। गैस का फ्लेम ऑन कर देंगे और इसमें जितना भी एक्सेस वाटर है उसको हम अच्छे से भून लेंगे। उससे पहले हम mutton चेक कर लेंगे। Mutton को हम चेक कर लेंगे कि mutton हमारा टेंडर हुआ है या नहीं। तो mutton हमारा टेंडर हो चुका है, ये देखिए। और इसका पानी खुश्क होने तक इसे अच्छे तरीके से भून लेंगे। इसका पानी खुश्क हो जाना चाहिए। Mutton हमारा बहुत अच्छी तरीके से भून चुका है। तो इसमें अब हम ऐड कर देंगे फाइन चॉप हरी मिर्ची जो हमने ले करके दिखाई थी, वो हम इसमें ऐड कर देंगे। और इसी में आप ऐड कर देंगे Kasuri Methi और इसे भी थोड़ा सा भून लेंगे। उसके बाद में और चीज़ें मिक्स करते जाएंगे। Kasuri Methi का जो टेस्ट है इसके अंदर एकदम एब्जॉर्ब हो जाएगा अब इसे। और अब इसमें हम ऐड कर देंगे भुना कुटा ज़ीरा और भुना और कुटा हुआ धनिया। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसी के साथ साथ हम ऐड कर देंगे क्रीम और गैस का फ्लेम स्लो कर देंगे।
सालन का टेक्सचर बहुत अच्छा आया है और बहुत ही टेस्टी इसमें से खुशबू आ रही है, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है इसमें से। तो स्लो फ्लेम पर हम इसे 1 मिनट के लिए दम पर छोड़ देंगे और जो हमने बाउल लिया था जिसमें हमारी क्रीम थी उसे हल्का सा हम धोकर इसमें डाल देंगे और इसे दम पर रख देंगे तकरीबन 2 से 3 मिनट के लिए और फिर इसको डिश आउट करेंगे। अभी मैंने स्लो फ्लेम कर दिया है, बिल्कुल स्लो फ्लेम कर दिया है और इसे दम पर रख देंगे 2-3 मिनट के लिए। हमारे Mutton Handi को पकते हुए 2 मिनट और हो चुके हैं स्लो फ्लेम पर। तो अब हम चेक कर लेंगे, आहिस्ता से चेक करेंगे क्योंकि ऑयल हमारा सरफेस पर आ चुका है। और इसमें अब हम ऐड कर देंगे ½ टी स्पून गरम मसाला पाउडर। इसे मिक्स कर लेंगे हल्के हाथ से और गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसको डिश आउट कर लेंगे।
हमारा Mutton Handi गोश्त बन करके तैयार है। ये बहुत ही टेस्टी बना है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। इसको आप तंदूरी रोटी के साथ या बटर नान के साथ में सर्व कीजिए, उसके साथ में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई है, लाइक करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ में शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।